Hello guys, welcome back to my channel ThinkCode and today's leetcode contest challenge is amount of time for binary tree to be infected. तो इसमें क्या करना है, बेसिकली तुम्हें एक Binary Tree दे रखा है ना, और बोल रखा है कि एक स्टार्टिंग नोड दे रखा है, उससे तुम क्या करोगे, वहाँ से इन्फेक्शन फैलना चालू होगा, ठीक है। और तुम्हें बताना है कि कब सारे नोड्स Infected हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसे इस थ्री से इन्फेक्शन चालू हुआ तो ये वन और टेन और सिक्स पे एक साथ इन्फेक्ट होंगे, वन और टेन और सिक्स, ठीक है। तो एक मिनट में ये तीन इन्फेक्ट हो गए, ठीक है। फिर यहाँ से इन्फेक्शन इस पे जाएगा दूसरे मिनट में, ठीक है। फिर तीसरे मिनट में यहाँ पे जाएगा, फिर चौथे मिनट पे इन दोनों पे साथ में आएगा, ठीक है। तो चार मिनट में सबके सब नोड इन्फेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो तुम्हें बताना है कि तुम्हें एक स्टार्टिंग नोड दे देंगे और बोलेंगे कि तो ये सारे नोड्स कितने मिनट में इन्फेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो बहुत सिंपल है। देखो हम क्या करेंगे, ये स्टार्टिंग नोड लेंगे, है ना, और ये स्टार्टिंग नोड लेंगे, ठीक है। और यहाँ से क्या करेंगे हम, इसको एक ग्राफ मान लेंगे, ठीक है, ग्राफ मान लेंगे और हम क्या करेंगे, BFS चला देंगे। तो BFS से क्या होगा, ये, ये और ये साथ में ट्रैवर्स होंगे, ठीक है। मतलब एक लेवल पे जो जो है वो साथ में ट्रैवर्स होंगे, फिर दूसरा लेवल पे ये ट्रैवर्स होगा, फिर तीसरे लेवल पे ये, फिर चौथे लेवल पे ये, है ना। अगर इसके साथ भी होते तो वो लेवल बाय लेवल चलते, मतलब ये वन वाला, टेन वाला और सिक्स वाला एक लेवल पे, फाइव वाला ये और ये एक लेवल पे चलते, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसमें BFS लगा देंगे। तो कैसे करेंगे, तो हमने क्या, हम क्या करेंगे, इसका ग्राफ बनाएंगे पहले तो, ठीक है। ये जो हमारी को दे रखी है, रूट दे रखा है, ट्री दे रखा है, इसका हम ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ कैसे बनाएंगे, तो हमको क्या करना है ना, ग्राफ बनाना है इसका, ठीक है। तो हमको पता है यार कि भाई इस इसमें जो मेरे को एलिमेंट्स दे रखे हैं वो वन से लेकर टेन की पावर फाइव तक हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, एक एडजेसेंसी का वेक्टर बना लूँगा, वेक्टर ऑफ वेक्टर, जिसकी हम साइज रख देंगे टेन की पावर फाइव प्लस वन, ठीक है। तो इसमें इसका मतलब क्या है, हम सारे नोड्स ले रहे हैं वन से लेकर टेन की पावर फाइव तक, ठीक है। तो अब हम उससे लिस्ट बना देंगे, ठीक है। लिस्ट कैसे बनाएंगे, जैसे हम हमारी जो एडजेसेंसी ऑफ थ्री में क्या पड़ा हुआ होगा, वन, टेन और सिक्स पड़ा हुआ होगा, ठीक है। और एडजेसेंसी ऑफ वन में क्या पड़ा हुआ होगा, फाइव और थ्री, ठीक है। यही तो होता है ग्राफ, ठीक है ना। तो हम इसको बिल्ड कैसे करेंगे, हम इसको बिल्ड ऐसे करेंगे कि भाई देखो, हम पहले रूट पे जाएंगे, ठीक है। रूट पे गए, फिर हम क्या करेंगे, रूट पे गए तो रूट की जो भी वैल्यू होगी, रूट एरो वैल्यू, उसमें हम क्या पुश कर देंगे, उसमें हम पुश बैक कर देंगे ये root arrow left arrow value, ठीक है। लेफ्ट वाली वैल्यू को पुश कर देंगे। इसका मतलब क्या है कि एडजेसेंसी ऑफ वन में क्या पुश हो जाएगा, फाइव, ठीक है। फिर हम साथ में क्या करेंगे, हम साथ में करेंगे एडजेसेंसी ऑफ फाइव में, मतलब root arrow left arrow value push back root value, ठीक है। ये दो चीज़ें करेंगे हम। तो वन में तो फाइव को पुश कर दिया और फिर हम फाइव में भी वन को पुश कर देंगे, ठीक है। ये दो चीज़ें करेंगे ना, फाइव में वन को पुश करेंगे और वन में फाइव को पुश करेंगे, फाइव में वन को पुश करेंगे, ठीक है। और फिर हम राइट में जाएंगे, इसके रूट के राइट में जाएंगे नहीं, सॉरी, अभी हम लेफ़्ट को करा ये काम, हमने ये काम लेफ़्ट के लिए करा। ये देखो अगर इसका लेफ़्ट है तो क्या करो, root arrow value, root arrow value में क्या डाल दो, root arrow left arrow value, ठीक है। मतलब वन में फाइव डाल दिया। फिर हमने क्या करा, फाइव को लिया और फाइव में वन डाल दिया। फाइव में वन क्यों डाल रहे हैं हम, इस फाइव में वन क्यों डाल रहे हैं भाई, वन में फाइव तो डाल तो दिया, ठीक है। एक बार क्लियर करता हूँ, वन में फाइव को डाला, वन में थ्री को डालेंगे, है ना। वन में फाइव को डाला और वन में वन में थ्री को भी डालेंगे यहाँ पे, ठीक है। पर हम ये क्यों कर रहे हैं कि भाई फाइव में वन को डाल रहे हैं, फाइव में वन, क्योंकि हम पीछे नहीं आ सकते ना वापस, ठीक है। हम अगर फिर हम क्या करेंगे, इसको एक्सप्लोर कर लिया, उसके बाद हम यहाँ लेफ्ट में चले जाएंगे, फिर फाइव में भी तो वन को डालना है, फाइव फाइव से भी तो वन कनेक्टेड है, पर हम पीछे तो जा नहीं सकते, तो हम अभी से ही इसको डाल देंगे, ठीक है। फाइव में ही वन को डाल देंगे, ठीक है। और फिर ये थ्री में भी हम वन को डाल देंगे, ठीक है, ये यहाँ पे, ठीक है। फिर हम क्या करें, कॉल करेंगे root arrow left, root arrow left call कर दिया, ठीक है, और रूट एरो राइट कॉल कर दिया। तो अब इस इस नोड पे आ गए हम। तो हम क्या करेंगे, वही सेम चीज़ करेंगे कि फाइव की लिस्ट में किसको डाल देंगे, फोर को डाल देंगे, तो यहाँ पे फोर भी आ जाएगा, ठीक है, फोर भी आ जाएगा। और फोर की लिस्ट में किसको डाल देंगे, फाइव को डाल देंगे, ठीक है, फोर की लिस्ट में फाइव को डाल देंगे। फिर हम कहाँ चले जाएंगे, या राइट में चले जाएंगे, क्योंकि इसका लेफ्ट तो है नहीं। फिर हम इस पे आएंगे, फोर की लिस्ट में किसको डालेंगे, टू को डालेंगे, नाइन को डालेंगे, और नाइन की लिस्ट में किसको डाल देंगे, फोर को डाल देंगे, और टू की लिस्ट में किसको डाल देंगे, फोर को डाल देंगे। फिर हम इस पे आएंगे, फिर हम क्या चेक करेंगे, नाइन, नाइन का तो कोई है ही नहीं, ठीक है, ना लेफ्ट है ना राइट है, तो बस ये यहाँ से रिटर्न कर जाएगा, ठीक है। और नाइन में हम फोर को पहले ही डाल चुके थे जब हम फोर पे थे, तो ऐसे हम एडजेसेंसी लिस्ट क्रिएट कर देंगे, ठीक है। फिर हम क्या चलाएंगे, BFS। तो BFS कहाँ से चलाएंगे हम, थ्री से, ठीक है।
यहाँ से BFS कॉल कर दी, स्टार्टिंग नोड को देके और एडजेसेंसी लिस्ट को देके और विजिटेड को देके, ठीक है। तो अब BFS में क्या करेंगे हम, स्टार्ट नोड को पुश कर देंगे पहले, क्योंकि हमारा BFS कहाँ से, यहाँ से चालू होगा। फिर हम थ्री को पुश कर दिया अभी क्यू में, फिर हम इसमें थ्री में कौन कौन से पुश करेंगे, वन, टेन और सिक्स, जो जो इससे कनेक्टेड है, ठीक है। तो अभी हम वन, टेन और सिक्स को पुश कर देंगे, इसको हटा देंगे क्यू से, ठीक है। फिर हम वन को पॉप करेंगे। फिर हम क्या चाहते हैं, अब वन थ्री को पुश नहीं कर दे वापस, है ना, तो इसलिए हम विजिटेड ले रहे हैं, ठीक है। तो वन किसको पुश करेगा अब, सिर्फ फाइव को पुश करेगा, या आगे फाइव को पुश कर देगा, ठीक है, और वन पॉप हो जाएगा। फिर टेन किसको पुश करेगा, टेन किसी को पुश नहीं करेगा, क्योंकि इसका कोई, इसका नेबर है टेन, टेन वाली लिस्ट में कौन होगा, थ्री होगा, बट वो विजिटेड ऑलरेडी, ठीक है, तो वो किसी को नहीं डालेगा, टेन भी, सिक्स भी किसी को नहीं डालेगा। फिर हम फाइव को एक्सप्लोर करेंगे, ऐसे हम BFS चला देंगे और जो भी लेवल होगा हमारा वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। जितने लेवल्स होंगे हमारे इस BFS में वो हमारे आंसर हो जाएगा, ठीक है। So that's it for this question. Hope you like it. Please subscribe to the channel. Thanks a lot.